जैहिन चलिए समस्ते इस वीडियो में भारत के सबसे सक्तिसाली, सबसे खतरनाक और सबसे खूफिया मिशन काली नामक हतियार के बारे में और इस काली नामक हतियार से कैसे ओप्रेशन वाइट वास को अन्याम दिया गया जिसे देखकर पूरी दुनिया चौक गई काली को सबसे पहले भाभा एटोमिक रिशर्च सेंटर यानी बार्क ने एक इस्टुमेंट के तोर पर बनाया था ताकि यह अपने सेटलाइट को सुरक्षा दे सके उन्हें प्रोपेल कर सके और उन पर पढ़ने वाले एलेक्ट्रोमेगनेटिक वेब से उनकी सुरक्षा कर सक यह भाभा एटोमिक रिशर्च सेंटर मुंबई के समीब ट्रामबे में है यहां एक जगा है मुंबई के पास ट्रामबे वहां यह पहाडियों से घिरा हुआ एक बहुत ही टॉप सीक्रेट इंडिया का जगा है यहां जो भी खूपियां हतियार वगरा बनाए जाते हैं वो एक किलो एंपियर तो उतने हैबी इंपल्स को यह किसी एक जगह linear यानी सीद में इंजक्ट करता है डाल देता है महाँ पर काली की सबसे बड़ी खराबी क्या है इसका साइज बहुत बढ़ा है बहुत बढ़ा साइज होने के वज़ए से इसको हम आसानी से एक जगह से दू सर सेंटर से आया था काली जो सबसे खतरनाग वरियंट है काली एक हजार वो 40 गीगावाट का एनरजी रियूस करता है अब 40 गीगावाट समझे भारत का सबसे जादे आबादी वाला राज उत्तर परदेश है इसको बिजली की खपत सबसे जादे जरूवत है क्योंकि जाद लेकिन इतने कम समय के लिए अगर देता है तो उतना तगरा जटका किसी को लग जागा तो बरदाफ थोड़ी कर पाएगा आसमान से जो बिजली गिरती है वो लगवग एक हजार एंपियर की होती है आई यह उसका बाप है दिख रहे हैं यह 40 गीगावाट बिजली के जटका लगेगा एक बार में तो कोई भी चीज तहस नास हो जाएगी काली को इंडिया करता है कि यह कोई हथियार ही नहीं है यह एक इंस्टुमेंट हम इसे अपनी सुरक्षा के लिए यूज करेंगे लेकिन अगर इस से किसी दुस्मन के विमान या किसी दुस्मन के सेटलाइट मिसाइल पर हमला करेंगे तो उसका जितना भी एलेक्ट्रोनिक सिस्टम है सब धोस्त हो जाएगा विमान अपना रास्ता बटक जाएगा मिसाइल रास्ता बटक जाएगी सेटलाइट को बरबाद कर सकते हैं तो इसका हतियार के रूप में यूज करेंगे तो यह काफी खतरनाक है इसका परियोग किया गया ओपरेशन वाइट वास में समझते हैं क्या है ये ओपरेशन वाइट वास सियाचीन ग्लेसियर स्ट्रेटिजिक रूप से काफी महत्तपूर जगा है यहां पर इंडिया पाकिस्तान दोनों के साइनिक रहते हैं हाला कि इंडिया का कबजा है लेकिन उसके दूसरे साइड में पाकिस्तान रहता है तो इन दोनों के साइनिक बर्फ के गिरने से बर्फ का फिसल का गिर जाना बहुत बड़े हिस्सा को उसे हम एवलांच या फिर हिम्स खलन कहते हैं तो यहां हिम्स खलन की घटना बहुत जादे होती है और हिम्स खलन से ही यहां जादे तर फौजी मरते हैं तो यहां पर RAW के खुफिया एजेंट के दिमाग में एक आइडिया आया कि जब बर्फ को इतना तीजी से नीचे खी सकता है यह एवलांच होते हैं तो अगर हम लोग खुद से एवलांच ला दे तो हतियार चलानी की जरूरत ही नहीं है तो RAW और DRDO ने मिलकर काली को यहां पर अटैक करने का प्लान बनाया लेकिन काली में सबसे बड़ी खराबी क्या है काली का साइज इतना भयानक है कि उसको इतना उपर चढ़ाना मुश्किल हो जाएगा दूसरा काली जब भी जलती है तो इतना ज़्यादे हीट प्रोडियूस करती है कि जहां रख के आप काली को इंजेक्ट करिएगा की भी दिक्कत है तब रॉक के एजेंट्स ने प्लान बनाया कि सियाचीन पर जो हमला होगा वो काली से ही होगा लेकिन काली हथियार को हम हवाई-जहाज में भरेंगे हवाई-जहाज को चुना गया IL-76 इस IL-76 को हम लोग ने कटक में लाएं कटक में ले आकर इसमें लोड किया गया काली नामक हथियार को अब इस काली को यहाँ हथियार को लोड कर दिया गया जानबुज के कटक में लोड किया गया कि किसी का ध्यान ना जाए कि हमको आपरेशन उधर करना है ताकि ध्यान उधर से इधर भटकाए जा सके और काली को यहाँ पे लोड करने के बाद इसे सहारनपूर एयर बेस पर हम लोगों ने पहुँचा दिया और इसकी सुराच्छा में सैनिकों को तैनात का दिया किसी को यह नहीं पता था कि इसके अंदर है क्या इस विमान के अंदर लेकिन सबसे बड़ी जो समस्या आनी थी कि इस विमान के अंदर इस्थित काली को बिजली कहाँ से दिया जाए उतना हैवी बिजली नहीं दे पाया सकते थे एक जहाज का इन्यन उतना बिजली नहीं बना पता है बिजली की समस्या दूर करने के लिए RAW के एजेंट्स ने दिमाग लगाया कि अगर हम विमान का इन्यन खोल लेते हैं तो विमान का इन्यन बहुत ही बड़ी मात्रा में बिजली पैदा करता है और इस बिजली को हम कैपेसिटर और ट्रांसफार्मर की मदद से हाई भोल्टेज को बना सकते हैं तो एक विमान का इन्यन को खोल कर IL-76 के अंदर सेट किया गया और उससे बिजली बना कर काली को स्टाट किया गया IL-76 के अंदर काली नामक हतियार था उसे अकेले नहीं छोड़ सकते थे इसलिए सुरक्षा का बहुत जादे ध्यान रखा गया कई लेयर की सुरक्षा बनाए गया और सबसे पहले आगे भेजा गया Evox बिमान को Evox का मतलब होता है Airborne Warning and Control System इस बिमान के ऊपर रडार लगे होते हैं और ये रडार पूरे दुस्मन को देखते रहते हैं कि कोई दूसरा जहाज तो नहीं है इस एरिया में और अगर इस एरिया में है तो इसके अंदर बैठे जितने रडार कंट्रोलर है वो अगल बगल बता देते हैं जो सो किलोमीटर दूर जहाज है इधर जहाज है तो इसको पूरी तरह सबसे पहले भेजा गया आगे एवाक्स को एवाक्स बीमान आगे आगे चल रहा था एवाक्स के पीछे लगाए गया सुखोई को ये सुखोई को हम लोग पूना से बुला के लायते हैं दक्षिड भारत से जहाज उड़ किया था सेफटी देने के लिए ताकि किसी की नजर न पड़े सुखोई बीमान की खास्यत है ये इंटरसेप्टर है दूसरे जहाज को बहुत तेजी से दोड़ा के मारता है तो जैसे एवाक्स किसी बीमान को देखेगा उसे इंटरसेप् नामक जहाजों को तैनात किया गया चूकि कोई भी जहाज कस्मीर से उड़ान नहीं भरा था ताकि दुस्मनों की नजर न पड़े सभी के सभी जहाज हिंदुस्तान के अलग-अलग कोना से उड़े थे अता एक समस्या ये भी थी कि उड़ान भरने के बाद आधे रस्ते मे इनका fuel में कमी आईगी, fuel खतम होने लगेगा क्योंकि जब भी आप दुस्मन के एरिया के करीब रहते हैं तो कोशिस करना चाहिए आपके पास maximum fuel हो ताकि आप किसी भी विशम परिस्तिती में भाग के आ सके fuel को दिक्कत को दूर करने के लिए mid air refueling के लिए एक विवस्ता किया गया IL-76 विमान का एक air refueler विमान है इस विमान से हवा में ही कस्मीर में भूसने से पहले ही सारे जहाजों में fuel को पूरी तरह से भर कर जहाजों को ready कर लिया गया इस प्रकार सबसे आगे चल रहा था Evox Evox के पीछे था आपका IL-70 देखिए दोनों विमान IL-70 है ये Evox में करणवर्ट कर दिया गया था इसको load होने के लिए अब इनकी सुरक्षा के लिए लगे थे आपके सुखोई जहाज लगे थे मिराज जहाज लगे थे और refueling की भी विवस्ता की गई थी उपर से ISRO के सेटलाइट भी उन पर नजर जमाए हुए है ISRO के सेटलाइट वहाँ पर सियाचीन के पास मींटो मींटो की खवर ले रहे थे कि वहाँ पाकिस्तानी सैनिक क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं हिम्स खलन बर्फ की मोटाई कितनी जमी है क्योंकि रात बर में बर्फ और जादे जम जाता है तिन जहाजोग के कैप्टन में किसी को नहीं पता था कि हमें हमला कहां करना है केवल पता था कि AIL-76 के पाइलट को और उसके अंदर अउपरेट कर रहे काली को काली जो था पहुँच गया 7 अपरेल 2012 को ये कटक से लोड हुआ था और सहारनपूर में ये इंतजार कर रहा था यहां से ये चल दिया सियाचीन के लिए ये 4 बज़े यहां से उडान भरा था एकदम आराम से धीमी गती से आगे बढ़ता हुआ और ये 5 बज़ के 40 मिनट पर सियाचीन ग्लेसियर पर गया और वहां पर इसने काली से इंजेक्ट करना चालू किया लेजर बीम्स को वो हाई इंपल्स के बीम को वहाँ पर इंजेक्ट करना चालू किया इसके इंजेक्ट करने से हाई बीम के छमता से वहाँ एक heavy avalanche एक बहुत बड़ा hymns color एक बहुत बड़ा बर्फ का चटान जो था नीचे से खिसक गिया और वो नीचे गिरने लगा इसके गिरने की रफतार 300 km प्रती घंटा थी बुलेट ट्रेन की रफतार से ये बर्फ गिर रहा था इसकी ख़बर पाकिस्तान को जब तक लगे लगे की बहुत देर हो चुकी थी इतनी तेज रफतार के आगे आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं ये 15 मिनट के अंदर है अंदर 15 मिनट 80 फिट मोटी बर्फ की चादर बिज गई शोची 80 फिट लगबग 8 से 9 मंजीला उंचा बर्फ ढग गया पाकिस्तान के जो वहां बंकर्स थे उनके उपर इन बंकर्स में पाकिस्तान के 124 जमान दबकर मर गए प्रकार भारत का एक top secret mission complete हो गया इसे नाम दिया गया था operation white was ये इतना secret था कि इंडिया की कोई भी government कोई भी official संस्ताई से मानने से इनकार करती है पाकिस्तान ने अंतराष्टी दवाओ बनाया लेकिन भारत ने उसे सिर्य से नकार दिया उसने कहा कि काली नाम का कोई हथियारी नहीं है operation white was कुछ भी नहीं है ये हम इसको इंकार करते हैं लेकिन भारत का ये top secret आने वाले future में सिया चीन या द्रास बाटालिक सेक्टर में लड़ाई में काफी महत्तपूर्ण भूमी का निभाएंगे ऐसे ही भारत का एक और top secret मिसाइल बन रहा है सोरिय मिसाइल ये हाइपर सोनिक होगा इसके लिए एक separate वीडियो बना देंगे मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में तब तक के लिए जय ही